नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel पे जिसका नाम है Nursing Library. तो इस वीडियो में आज हम करने वाले हैं insulin syringe preparation. अगर आपके पास डॉक्टर के ऑर्डर है कि आपने जो रेगुलर insulin है उसको एनपीएच जो न्यूट्रल प्रोटामाइन हैगडॉर्न नाम की जो insulin है जिसे हम इंटरमीडिएट insulin कहते हैं, जिसका जो एक्टिंग आवर्स हैं, जिसका इफेक्ट है आठ से लेके बारह घंटे तक रहता है, एनपीएच जिसे हम कहते हैं, उसको मिक्स करके देना है रेगुलर insulin के साथ। जो रेगुलर insulin है वो शॉर्ट एक्टिंग insulin होती है जिसका इफेक्ट और इफेक्टिंग आवर्स रहते हैं चार से लेके छः घंटे तक। तो इन दोनों insulin को हमें मिक्स करके देना है, हमारे पास डॉक्टर के ऑर्डर्स हैं तो एज ए नर्सिंग ऑफिसर हमें पता होना चाहिए कि हमें सबसे पहले इन दोनों insulin वाली वायल में से कौन सी insulin पहले विड्रॉ करनी है और कैसे करनी है। तो आज हम इसका प्रोसीजर पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपने अपना हैंड वॉश करना है। जब भी आपने इंजेक्शन एडमिनिस्टर करना है, मेडिकेशन एडमिनिस्टर करनी है, तो पहला स्टेप आता है हैंड वॉशिंग का। तो पहले आपने क्या करना है, हैंड वॉश करने, उसके बाद तो यहाँ पे आप यहाँ पिक्चर में देख रहे हैं ये यहाँ पे टू टाइप की insulin है, ये रेगुलर है और ये एनपीएच है। तो जो रेगुलर है मैंने बताया इसका जो इफेक्ट है चार से लेके छह घंटे तक रहता है और जो एनपीएच है इसका जो इफेक्ट है वो आठ से बारह घंटे तक रहता है। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, जो एनपीएच है इसको अपने हाथों में लेना है और पाम्स के इन बिटवीन क्या करना है, टेन मिनट्स के लिए जेंटली रोल करना है। फिर क्या करना है, जब दस मिनट हो जाएंगे फिर उसके बाद क्या करना है, हमने वाइप करना है टॉप ऑफ the vial कि यहाँ पे जो टॉप ऑफ the vial होगा उसको हमने अल्कोहल स्वैब के साथ अच्छे से क्लीन करना है। तो नेक्स्ट आपने क्या करना है कि draw back amount of air in syringe that equal to the total dose. Let suppose आपको डॉक्टर ने वहां पे ऑर्डर दिया है कि आपने जो एनपीएच insulin है उसका आपने थर्टी यूनिट्स एडमिनिस्टर करना है पेशेंट में। तो सबसे पहले जो आपने करना है वो एनपीएच जो वायल होगी आपके पास insulin को, उसमें जो जितना डोज दिया गया है उसमें उतनी ही एयर इंसर्ट कर देनी है। Let suppose आपको थर्टी यूनिट्स कहा गया था कि आपने थर्टी यूनिट्स जो है एनपीएच insulin है उसके एडमिनिस्टर करने हैं, तो पहले आपने क्या है syringe में थर्टी यूनिट्स एयर फिल करनी है और किसमें फिल कर देनी है, वो एनपीएच की वायल में फिल कर देनी है। तो वहां पे आपने एक ध्यान रखना है कि जो आपका निडल का टिप होगा वो आपका जो insulin है वाइल के बीच में उसके साथ टच नहीं होना चाहिए। तो नेक्स्ट फिर जब आपने यहाँ पे क्या कर दिया, एयर फिल कर दी इसमें थर्टी यूनिट्स, जितना भी आपको डॉक्टर ने ऑर्डर किया था एडमिनिस्टर करने के लिए insulin, तो उतनी ही अमाउंट में आपने यहाँ पे एयर फिल कर दी। तो फिर नेक्स्ट आपने क्या करना है, आपके पास सेकंड जो रेगुलर insulin वाली वाइल है उसमें आपने सेम वैसे ही एयर इंजेक्ट करनी है, but equal to the dose, जितनी डोज आपको डॉक्टर ने बोली है। Let suppose आपको बारह यूनिट, जो ट्वेल्व यूनिट्स है वो डॉक्टर ने बोला है कि जो ट्वेल्व यूनिट्स हैं वो आपने रेगुलर insulin के इंजेक्ट करने हैं, तो आपने यहाँ पे क्या करना है, ट्वेल्व यूनिट्स एयर फिल करके Syringe में फिर वो किसमें इंजेक्ट कर देनी है, रेगुलर insulin में इंजेक्ट कर देनी है। नेक्स्ट स्टेप आपने क्या करना है, फिर आपने एयर फिल करने के बाद जो वाइल है रेगुलर, अब आती है फिल करने की बारी। जब आपने एयर फिल कर दी तो अब कौन सी वाइल में से जो insulin है पहले विड्रॉ करनी है, जो रेगुलर insulin होगा पहले आपने उसको विड्रॉ करना है। तो, तो फिर आपने क्या करना है कि जो रेगुलर insulin होगा उसको पहले आपने फिल करना है अपनी Syringe में। तो let suppose आपको बारह यूनिट या जितने भी यूनिट डॉक्टर ने ऑर्डर किए थे तो आपको उतने यूनिट विड्रॉ करने हैं। जितनी डोज आपको चाहिए होगी, जब वहां तक आपकी रीडिंग आ जाएगी तो आपको क्या करना है, विड्रॉ कर लेना है अपने निडल को वाइल में से। फिर जब आपने रेगुलर insulin को Syringe में फिल कर लिया है तो उसके बाद आपने एनपीएच को, अपनी एनपीएच insulin को Syringe में फिल करना है। तो let suppose आपको डॉक्टर ने ऑर्डर किया है कि थर्टी यूनिट्स देने हैं, तो आपने क्या करना है, फिर वाइल को सेम जैसे आपने रेगुलर insulin वाली वाइल को इन्वर्ट किया था, मीन्स उल्टा किया था, वैसे ही आपने एनपीएच जो वाइल है उसको इन्वर्ट करना है, उसको उल्टा करना है, अपनी आई लेवल तक होना चाहिए ये सारा प्रोसेस। तो फिर आपने जितने यूनिट चाहिए थे उतने आपने क्या करने हैं, विड्रॉ करने हैं, मीन्स आपने जस्ट इंसर्ट करना है निडल को इनसाइड। आपने क्या करना है, उसको प्लंजर से उसको पुल नहीं करना है अपनी साइड, वो अपने आप ही जैसे आप उसमें इंसर्ट करोगे वाइल में, क्योंकि वाइल में एयर होती है वहां पे, तो वो प्रेशर के साथ अपने आप ही क्या है, विड्रॉ हो जाती है जो insulin होती है वाइल में। तो आपने मेन ध्यान रखना है कि आपने यहाँ से उसको पुल नहीं करना है। तो ये तो था प्रोसीजर कि आपने insulin और एनपीएच अगर आप मिक्स करके insulin दे रहे हो तो वो आपने कैसे एडमिनिस्टर और कैसे उसको वाइल को, कौन सी वाइल को आपने पहले चूज करना है और कौन सी insulin को आपने बाद में चूज करना है। तो यहाँ पे जब आपने मिक्स कर ली, आपने जो insulin है दोनों विड्रॉ कर ली है, तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि पाँच से लेके पंद्रह मिनट तक का अगर टाइम हो जाए, उसके बाद आपने ये वाली जो आपकी सिरिंज में फिल की हुई insulin है इसको आपने नहीं यूज करना है। पंद्रह मिनट अगर हो गए आपको, उसके बाद अगर आपको टाइम लगा कि आपने इंजेक्ट करना है पेशेंट में, तो आपने इसको नहीं इंजेक्ट करना है, क्योंकि उसकी जो मिक्सिंग है उसमें अल्ट्रेशन आ जाता है, उसकी कंसंट्रेशन में अल्ट्रेशन आ जाता है, तो आपने उसको डिस्कार्ड कर देना है। पंद्रह मिनट के बाद आपने उसको नहीं यूज करना है। तो यहाँ पे एक और बात, लॉन्ग एक्टिंग जो insulin होता है उसको हम किसी भी अदर insulin के साथ मिक्स नहीं करते, क्योंकि उसकी कंसंट्रेशन में अल्ट्रेशन आ जाती है, इसलिए हम उसको किसी भी और insulin के साथ मिक्स नहीं करते हैं। तो आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कंटेंट के साथ। अगर आप लोगों को ये कंटेंट अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक कीजिएगा वीडियो को, जो आपके रिव्यूज हैं वो कमेंट सेक्शन में जाके जरूर दीजिएगा। Thank you.